निषाद पार्टी 16 अगस्त को अपना स्थापना दिवस मनाएगी और इस दिन एक बड़े कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार हुई है। हमारे साथ बात करने के लिए संजय निषाद जी है। क्या कार्यक्रम ये स्थापना दिवस के जरिए आप लोग शक्ति प्रदर्शन एक तरीके से?
देखिए, वो शक्तिशाली लोग जो उन्होंने देश को आज़ाद कराया था और अंग्रेजों मुगलों ने उन्हें कानून बना के उजाड़ा था, उन्हें विस्थापित किया था कानून बनाकर। ऐसे एक सौ तिरानवे जाति उत्तर प्रदेश में है, पूरे देश में पाँच सौ अठहत्तर जातियां हैं, वो फिर से स्थापित हो सके, जो पाइपलाइन में है, रोड पर हैं, पॉलीथीन में है, खाना बदोश की जिंदगी जी रहे, जिन्होंने इतनी गलती थी उनकी ने कि राणा प्रताप को उन्होंने हथियार बना कर दिया था और मुगलों के खिलाफ लड़ने के लिए, और इतनी क्रूरता कि उन्हें आज रोड पर घूमना पड़ा। नदियों ने तो उजाड़ा था, पिछली सरकारों ने भी उन्हें उजाड़ दिया। तो criminal type site inquiry committee उन्नीस सौ उनचास पचास के अनुसार ऐसी एक सौ तिरानवे जाते उत्तर प्रदेश, पूरी पाँच सौ अठहत्तर जाते पूरे देश की, फिर संविधान के मुताबिक स्थापित हो सकें, उनका सर्वे हो, फिर से हो। तो हमने कितना उनके लिए, हम कहाँ तक उनके दिलों में स्थापित हो चुके हैं, हम कितनी जगह बना चुके हैं इस समाज में, इस समुदाय में उजड़े लोगों को, ये तो हमें आकलन होना चाहिए। इसलिए मैं स्थापना दिवस पर उन्हें बुलाता हूँ, अपने कार्यकर्ताओं को सरप्राइज देता हूँ।
आपने बात कही कि हम अपनी शक्ति को भी आंक रहे हैं कि हमने कितना विकास किया, कितने लोग हमारे साथ जुड़े, तो इस तरीके से एक लोकसभा चुनाव भी है, तो इससे निषाद पार्टी अपना कहा जाए कि शक्ति प्रदर्शन भी, शक्ति भी दिखाएगी कि देखो हम इतने ताकतवर हैं। और इसको लेकर के कहा जा रहा है कि लोकसभा की सीटों को लेकर के अब संजय निषाद आगे अपनी कहेंगे, अपनी बढ़त बनाएंगे।
नहीं, ये समुदाय हमारे आने से पहले इस समुदाय को गंवार, कमजोर, दारू पीने वाला, किसी को पैसे पर वोट दे देने वाला, किसी के मकाम, किसी की रैली में चले जाने वाला कहा जाता था। मतलब तरह तरह का लेबल इसके ऊपर लगा था। हम अपने को सौभाग्यशाली मानते हैं कि त्रेता में कभी भगवान राम ने निषाद राज को गले लगाया और उस निषाद राज के से जमीन धरती पर जब इलाहाबाद प्रधानमंत्री उतरे तो उन्होंने निषाद राज की धरती का के नमन किया और नौ बार जय निषाद राज का नारा लगाया और उस धरती उसको पर्यटक स्थल घोषित कराया, छप्पन फुट की मूर्ति लगाया और उस बीस करोड़ अड़तीस लाख देकर ऑडिटोरियम। तो अगर हम किसी समुदाय का मान सम्मान उनकी वजह कहते हैं कि लीडर का काम है lifting the vision of society, जो अपने समाज के विजन को लिफ्ट करा दे उसका नाम है लीडर है। तो मैं ये जो निचले पावदान पर रहने वाले जिनकी सोच में कर दिया था पिछला जन्म खराब तो नीचे हो, उस सोच को मैंने करा दिया। तो मैं
किसी सोसाइटी की लिफ्टिंग में पॉलिटिकल पावर का गेन होना बहुत जरूरी है, तो पॉलिटिकल पावर कैसे गेन करेंगे? 2024 आपके सामने है।
उनके शक्ति का एहसास इसलिए हम बार बार कराते हैं कि आपने शक्ति हुई, इकट्ठे हुए तो अंग्रेज मुगल भागे थे, आप शक्तिशाली हो गए तो जो आपका हिस्सा खाने वाले हाथी साइकिल पंजा हो उनको हटाए हो। अब अपनी शक्ति के साथ खड़े रहो कि आपका वकील, आपका जो बेटा है मोदी अमित शाह तक वकालत कर रहा, धैर्य के साथ रहिए और NDA की तीन सौ तीस पार NDA की सरकार बनाइए और फिर अपनी समस्याओं का समाधान कराइए। इसलिए हम लोग आज के दिन में इसके लिए वो काम कर रहे हैं।
केंद्र सरकार पे इस बात का दबाव बनाएंगे क्या भारत सरकार कम से कम जातिगत जनगणना कराए?
नहीं, निश्चित रूप से मैं बार बार इस बात का ज्ञापन देता हूं कि ये जो देश की उपेक्षित जातियां हैं, जिनका शोषण अन्याय हुआ, वंचित रहे हैं, इनका एक सर्वे हो जाए, एक कहाँ किस लायक है, कितना इनका विकास हो सका है, किसने इनके साथ धोखा दिया है, सत्तर साल में क्या मिला और हमारी सरकार ने नौ साल में क्या दिया, उत्तर प्रदेश में हम छह साल, ये इसका आकलन हो जाए और ये सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। वही जातियों को सम्मान मिलना चाहिए चाहे किसी भी तरीके से। इसीलिए आज देखिए मोदी जी को धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने मत्स्य मंत्रालय केंद्र में बनाया, छब्बीस हजार करोड़ रुपया दिया हम उजड़े हुए परिवारों के लिए। कांग्रेस को शर्म करनी चाहिए कि जो देश को आजाद कराया हो, मछुआरे हैं जो अंग्रेजों से लड़े थे, सड़सठ साल में केवल तीन हजार करोड़ रुपया दिया था।
एक समाजवादी पार्टी के नेता हैं शफीकुर रहमान बर्क, वो कह रहे हैं कि घरों पे तिरंगा लगाना जरूरी नहीं है।
नहीं तो अपने उनके घर पर तो हरे रंग का झंडा लगा है ना, उन्हें तिरंगे से तो प्यार नहीं है, इसीलिए तो सत्ता से हटा दिया है। जितने लोग जो इन जो हरे रंग के झंडे को प्यार करने वाली कांग्रेस और सपा बसपा रही है, इसीलिए जनता ने कह दिया कि एक तिरंगे का अपमान कराते हैं और ये तिरंगे का अपमान करने वाले लोगों को सत्ता में जरूरत नहीं है। इसीलिए धीरे धीरे आप देखिए सत्ता कम है, साठ परसेंट हमारे यहाँ मुसलमान हैं, लेकिन फिर भी देखिए किस तरीके से अभी हमने जहाँ बहराइच में प्रभारी रहे, अभी हमने जीत कर दिखाया तिरंगे का। तिरंगा एक इस देश की शान है, ये तिरंगा इस देश को बलिदान देने वाले शहीदों का एक प्रतीक चिन्ह है। जो उसका अपमान करता है, मानो देश का अपमान करता है, उसको इस देश में रहने का अधिकार नहीं है।